Hello friends, welcome to my YouTube channel E Bole To English. तो फ्रेंड्स, आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं Synonyms की। और फ्रेंड्स, ये हमारे pathfinder के Synonyms का part-3 है, जिसमें हम लोग Synonyms की प्रैक्टिस करेंगे। तो बस आपको वीडियो पॉज करना है और जो राइट ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है, और आपको इसकी जो pdf है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक पर मिल जाएगी। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारी फर्स्ट मीनिंग दे रखी है बेस्पोक, और हम लोग जिस मीनिंग का ट्रिक बना सकते हैं उस मीनिंग के ट्रिक के बारे में बात करेंगे। तो आपको उसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं आपको ट्रिक से बताता चलूँगा। तो चलिए, हमारी फर्स्ट मीनिंग दे रखी है बेस्पोक। तो अगर बात करें बेस्पोक मीन्स होता है जो चीज़ पहले से ही ऑर्डर करी होती है उसे हम लोग कह सकते हैं बेस्पोक। तो अगर इसमें हम लोग राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारा थर्ड नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा, जो कि दे रखा है टेलर्ड। तो टेलर्ड का मीन्स भी, भी होता है कि जो पहले से ही ऑर्डर किया होता है, जो चीज़ ऑलरेडी ऑर्डर की हुई होती है उसे हम लोग कहते, कह सकते हैं टेलर्ड, यानी इसका Synonyms क्या हो जाएगा, टेलर्ड। तो चलिए हम लोग ट्रिक बना लेते हैं। देखिए, बी ई एस को याद कर लेंगे 20 से, यानी 20 रुपये से, और पी ओ के याद कर लेंगे पोक, यानी पोके। तो भाई हम लोग कभी ना कभी छोटे में कभी ना कभी ऐसी लैंग्वेज का यूज़ करते हैं कि भाई अगर शर्त में आ जाओगे तो 20 रुपये पोक देना, <laughs> यानी हम लोग कह देते हैं ना कि पोके यानी पोक देना, यानी ढीले कर देना, अपने आप क्या कर देना, पैसे को दे देना। तुम्हारी ट्रिक क्या बन गई, बेस्पोक यानी 20 पोक देना, यानी अगर शर्त में आप हार जाएं तो क्या कर दें, आप पहले ही क्या कर दें, 20 रुपये दे दें। तो बस हमारी ट्रिक बन गई यहीं से। बेस्पोक यानी हम लोग लोग अपनी जो शर्त थी उसमें पहले से ही क्या कर लिया था, ऑर्डर कर लिया था कि जो हारेगा वो क्या करेगा, 20 रुपये देगा। तो इसका मीन्स हो जाएगा जो चीज़ ऑलरेडी ऑर्डर की वही होती है उसे हम लोग कह सकते हैं बेस्पोक। तो चलिए हम लोग अपनी सेकंड मीनिंग की ओर चलते हैं, जो कि दे रखी है डेफिडेंट। तो अगर बात करें डेफिडेंट का मीन, तो डेफिडेंट मीन्स होता है जो संकोची होता है, संकोची होता है, या फिर कह सकते हैं जो साई होता है उसे हम लोग कह सकते हैं डेफिडेंट। तो इसमें हमारा बी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, यानी साई। साई मीन्स क्या होता है, जो संकोची होता है, तो उसे हम लोग कह सकते हैं डेफिडेंट। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट मीनिंग की ओर चलते हैं, जो कि दे रखी है प्राफर। तो प्राफर की मीन्स की बात करें तो प्राफर मीन्स होता है जो चीज़, अ, प्रस्ताव या फिर कह सकते हैं जो प्रपोजल होता है उसे हम लोग कह सकते हैं प्राफर। तो अगर हम लोग इसमें राइट ऑप्शन की बात करें तो इसमें हमारा डी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, टेंडर। टेंडर मीन्स भी क्या होता है, जो प्रस्ताव होता है, प्रपोजल होता है, उसे हम लोग कह सकते हैं प्राफर। तो चलिए इसकी ट्रिक बना लेते हैं। देखिए पी आर को हम लोग याद कर लेंगे प्री से, और प्री मीन्स आप लोग को पता ही होगा पहले से होता है, और ऑफर याद कर लेंगे ऑफर से, जो ऑफर हम लोग को मिलते हैं। तो अब कोई बंदा है वो क्या कह रहा है, मैंने तुमको पहले ही प्रस्ताव से मैं प्रस्ताव में दिया था, क्या दिया था, मैंने तुमको ही पहले प्रस्ताव में क्या दिया था, ऑफर दिया था। तो बस हमारी ट्रिक यहीं से बन गई, प्रॉफर यानी मैंने तुम्हें पहले ही ऑफर दिया था, मैंने तुम्हें पहले ही प्रस्ताव में क्या दिया था, ऑफर दिया था। तो प्रॉफर मीन्स हो गया प्रस्ताव यानी प्रपोजल। तो इसमें हमारा डी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो चलिए हम लोग अपनी नेक्स्ट मीनिंग देखते हैं, जो कि दे रखी है मॉर्डेंट। अगर बात करें मॉर्डेंट, तो मॉर्डेंट मीन्स होता है जो चीज़, आ, कह सकते हैं कास्टिक होती है, या फिर कह सकते हैं जो चीज़, आ, आ, चुभने वाला होता है उसे हम लोग कह सकते हैं मॉर्डेंट।
तो चलिए अगर इसकी राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारा डी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, यानी कास्टिक। कहीं ना कहीं आप लोगों ने बहुत बार कास्टिक सोडा सुना होगा, तो कहीं ना कहीं वो क्या हो जाएगा, वो चुभने वाला होता है, कहीं ना कहीं वो तीखा होता है। तो बस हमारे इसमें ये मीनिंग राइट हो सकती है। तो मॉर्डेंट मीन्स क्या हो जाएगा, जो चुभने वाला होगा, जो तीखा होगा, उसे हम लोग कह सकते हैं मॉर्डेंट। तो चलिए इसकी ट्रिक बना लेते हैं। देखिए एम ओ आर क्या याद कर लेंगे, मोरे यानी मोरे यानी मेरे, और डी ए एन टी क्या याद कर लेंगे दांत। अब भाई जो मोरे दांत है ना, मेरे दांत वो कैसे हैं, बहुत ज़्यादा पहने हैं तो बहुत ज़्यादा तीखे भी होंगे और बहुत ज़्यादा चुभने वाले होंगे। अगर मैं अपने दांत से किसी को काट लूँ तो क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा चुभने वाले होंगे और बहुत ज़्यादा तीखे होंगे। तो मॉर्डेंट मीन्स क्या हो जाएगा, चुभने वाला या फिर कह सकते हैं तीखा। तो इस प्रकार हमारी जो डी नंबर ऑप्शन दे रखी थी कास्टिक, तो कास्टिक मीन्स भी क्या हो जाएगा, जो तीखा होता है, जो चुभने वाला होता है। तो इसे आप लोग कास्टिक सोडा से याद कर सकते हैं। तो कास्टिक सोडा कहीं ना कहीं कैसा होता है, तीखा होता है, चुभने वाला होता है। तो हमारा इसमें राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। तो चलिए हमारे नेक्स्ट मीनिंग दे रखी है चर्लिस। तो चर्लिस मीन्स बात करें तो जो चीज़ कह सकते हैं, जो चीज़ अशिष्ट होती है, असभ्य होती है, गंवार टाइप की होती है, उसे हम लोग कह सकते हैं चर्लिस। तो आप लोग इसमें राइट ऑप्शन पिक कर चुके होंगे, जो कि आपको वर्ड बहुत बार मिल चुका होगा, बुरिस। तो बुरिस मीन्स भी क्या होता है, असभ्य होता है, जो गंवार टाइप का होता है, उसे हम लोग कह सकते हैं चर्लिस। तो चलिए इसकी ट्रिक बना लेते हैं। देखिए सी एच यू आर को याद कर लेंगे चर, यानी आप लोग गांव में सुनते होंगे चर, यानी जो जानवर चरने जाते हैं उसे। और लिस को याद कर लेंगे लीस, यानी चर लीस। अब भाई गांव में कोई पर्सन है, अगर वो किसी दूसरे पर्सन के लिए कह रहा है, खाने खाने के लिए उसके कह रहा है कि चल लो जाके, तो अगर कहीं ना कहीं वो पर्सन से कह रहा है चल लो जाके, तो कैसा हो जाएगा, वो बहुत ज़्यादा असभ्य होगा, बहुत ज़्यादा गंवार होगा। एक बार वो जानवर को कह दे, यानी जानवर को कह दे कि कहीं ना कहीं जानवर चल ले, तो, तो उसके लिए तो राइट हो जाएगा। लेकिन अगर वो पर्सन से कह दे खाना खाने के लिए कि चल लो जाके, तो कहीं ना कहीं वो क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा असभ्य हो जाएगा, गंवार हो जाएगा। तो उसे हम कह सकते हैं चर्लिस, यानी चर्लिस। अब कोई पर्सन से आप कह देंगे कि चर्लिस, तो कहीं ना कहीं आप क्या हैं, बहुत ज़्यादा असभ्य हैं, आप बहुत ज़्यादा अनसिविल हैं। तो इसमें हमारा बी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, यानी बुरिस। तो चलिए हमारा नेक्स्ट ऑप्शन जो वर्ड दे रखा है एंटी डाइलूवियन। तो एंटी डाइलूवियन की बात करें तो इसका मीन्स होता है जो चीज़ पुरानी होती है, प्राचीन होता है, उसे हम लोग कह सकते हैं एंटी डाइलूवियन। चलिए अगर इसमें राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारे इसी में राइट ऑप्शन निकल आएगा, जो कि हमारा ए नंबर ऑप्शन दे रखा है एंटीक्वाइटेड। तो एंटीक्वाइटेड मीन्स भी क्या होता है, जो चीज़ पुरानी होती है, प्राचीन होता है, उसे हम लोग कह सकते हैं एंटीक्वाइटेड। तो चलिए इसकी भी ट्रिक बना लेते हैं। देखिए ए एन टी का याद कर लेंगे अंटी से, ए एन टी यानी अंटी, और डी I L से याद कर लेंगे दिल। अब अंटी का जो दिल है कहीं ना कहीं कैसा है, बहुत ज़्यादा पुराना है, एंटी डाइलूवियन। अब अंटी का दिल जो यूवियन पर आया है, कहीं ना कहीं जो अंटी का दिल होगा वो कैसा होगा, बहुत ज़्यादा पुराना होगा, क्योंकि वो अंटी है। तो एंटी डाइलूवियन मीन्स क्या हो जाएगा, पुराना या फिर प्राचीन। तो आप लोग इसे इस ट्रिक से याद कर सकते हैं। तो इसका जो ऑप्शन राइट हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा ए नंबर, यानी एंटीक्वाटेड। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट मीनिंग की ओर चलते हैं।
जो कि यहाँ दे रखी है पिकायून। तो पिकायून मीन्स होता है जो चीज़ क्या होती है, बहुत ज़्यादा कह सकते हैं नीच होती है, तुच्छ होती है, या फिर कह सकते हैं जो निकम्मा होता है उसे हम लोग कह सकते हैं पिकायून। तो चलिए हम लोग इसमें राइट ऑप्शन की बात करते हैं। तो इसमें हमारा ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, यानी पिटी। पिटी मीन्स भी कहीं ना कहीं क्या होता है, जो चीज़ तुच्छ होती है, नीच होती है, निकम्मी होती है, उसे हम लोग कह सकते हैं पिकायून। तो चलिए इसकी ट्रिक बना लेते हैं। देखिए पिकायून को याद कर सकते हैं पिकाचू से, पिकायून यानी पिकाचू। और आप लोगों ने बहुत बार एक देखा होगा कार्टून, इसमें पिकाचू नाम का एक कैरेक्टर होता है, जिसमें वो पिकाचू जो होता है कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा छोटा होता है, तुच्छ होता है। हम लोग छोटे को याद कर सकते हैं तुच्छ से। तो बस हम लोग इसकी ट्रिक बना रहे हैं, यानी पिकाचू को हम लोगों ने रिलेट कर लिया तुच्छ से। पिकाचू कैसा था, बहुत ज़्यादा तुच्छ था, बहुत ज़्यादा, यानी जो चीज़ छोटी होगी कहीं ना कहीं तुच्छ होगी, बहुत ज़्यादा नीच होगी, निकम्मा हो गया। तो हम लोग बस इसी ट्रिक से रिलेट कर लेते हैं। यानी पिकायून मीन्स क्या हो जाएगा, जो पिकाचू था कहीं ना कहीं क्या था, बहुत ज़्यादा तुच्छ था, नीच था। तो इसका हमारा जो राइट ऑप्शन बन जाएगा वो पिटी बन जाएगा। तो आप लोग इसे ट्रिक से याद रख सकते हैं। पिकायून मीन्स क्या हो जाएगा, जो चीज़ नीच होगी, तुच्छ होगी, निकम्मा होगा, उसे हम लोग कह सकते हैं पिकायून। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं, जो कि दे रखा है स्माइट। तो अगर बात करें स्माइट, स्माइट मीन्स होता है जो चीज़ क्या होती है बहुत ज़्यादा कह सकते हैं किसी पर क्या करना, आ, मारना, या फिर कह सकते हैं किसी को हराना, उसे हम लोग कह सकते हैं स्माइट। तो आप लोग समझ गए होंगे किसी को मारना हराना, तो इसका Synonyms क्या हो जाएगा, स्ट्राइक हो जाएगा। स्ट्राइक मीन्स भी क्या होता है, किसी को मारना हराना, तो उसे भी हम लोग कह सकते हैं स्ट्राइक। तो चलिए इसकी ट्रिक बना लेते हैं। देखिए एस को याद कर लेंगे इस, और एम आई टी को अगर आप इसका हिंदी मीनिंग निकालें तो कहीं ना कहीं माइट यानी माइट यानी इसको हम लोग रिलेट कर सकते हैं मिट्टी से, माइट यानी मिट्टी। अब भाई कोई पर्सन है उसे अपनी मिट्टी से क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा प्यार होता है। तो इस मिट्टी से हमें क्या है, बहुत ज़्यादा प्यार है, और इसके लिए हम किसी को भी क्या कर सकते हैं, हरा सकते हैं, किसी को भी मार सकते हैं। तो माइट ट्रिक इसी से बन जाएगी। इस माइट यानी इस मिट्टी से हमें क्या है, बहुत ज़्यादा प्यार है, कह सकते हैं हम लोग। उसके लिए किसी को भी हम लोग क्या कर सकते हैं, उस पर स्ट्राइक कर सकते हैं, किसी को हरा सकते हैं, किसी को मार सकते हैं। तो इस मिट्टी के लिए हम, हम लोग क्या कर सकते हैं, स्ट्राइक कर सकते हैं। तो इसमें हमारा डी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो चलिए हमारी नेक्स्ट मीनिंग दे रखी है विनो। तो विनो मीन्स अगर बात करें तो जो चीज़ किसी को कह सकते हैं हम लोग, किसी चीज़ को निराना, फट, या फिर कह सकते हैं पछोड़ना, या फिर कह सकते हैं किसी चीज़ को फटकना, उसे हम लोग कह सकते हैं विनो। तो आप लोग गांव में बहुत बार सुनते होंगे कि कुछ लोग होते हैं जो क्या करते हैं, गांव में खेतों को निराते हैं जाके, यानी कहीं ना कहीं वो क्या करते हैं, गांव की जो उनके खेत होते हैं उनकी सफाई करते हैं, निराते हैं, या फिर कह सकते हैं वो पछोड़ते हैं। तो इसमें हमारे अगर राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारा जो सी नंबर ऑप्शन दे रखा है वीड, तो वीड का मीन्स बी सी से रिलेटेड होता है, यानी किसी चीज़ को पछोड़ना या फिर कह सकते हैं निराना, उसका मीन्स एक ही होता है विनो। तो इसका राइट जो ऑप्शन हो जाएगा वो सी नंबर हो जाएगा, जो कि हमारे बी बी ऑप्शन पर दे रखा है वीड। तो आप लोग इसका मीनिंग ध्यान रखिएगा।
तो चलिए हमारे नेक्स्ट मीनिंग दे रखी है एक्सप्लॉयट। तो अगर बात करें एक्सप्लॉयट, तो एक्सप्लॉयट मीन्स होता है किसी चीज़ का उपयोग करना, किसी चीज़ का शोषण करना, या फिर कह सकते हैं किसी चीज़ का जो अनुचित लाभ उठाना होता है उसे हम लोग कह सकते हैं एक्सप्लॉयट। तो चलिए आप लोग इसमें राइट ऑप्शन आप लोगों को पता ही लग चुका होगा और ये वर्ड मैं आपको पहले भी करा चुका हूँ, यानी यूटिलाइज। यूटिलाइज मीन्स भी क्या होता है, किसी चीज़ का उपयोग करना, तो उसे हम लोग कह सकते हैं यूटिलाइज। तो चलिए इसकी भी ट्रिक बना लेते हैं। देखिए ई एक्स क्या कर लेंगे, एक्स, तो एक्स आप लोगों को पता ही होगा, एक्स यानी जैसे कि एक्स गर्लफ्रेंड होती है वैसे एक्स से रिलेट कर लेते हैं हम लोग। और प्लॉट क्या कर लेंगे, प्लॉट। तो भाई एक्स के प्लॉट में हम लोग क्या करने गए थे, सफाई कराने के लिए गए थे, लेकिन वहाँ पर हम लोगों ने उस प्लाट का क्या किया, अनुचित लाभ उठा लिया और हम लोगों ने वहाँ पर पार्टी भी कर ली। तो बस हमारी ट्रिक वहीं से बन गई। बस हम लोग को ट्रिक बनानी थी, वो हमारी ट्रिक कैसी भी बने, बस हम लोग को इस मीनिंग का जो मीनिंग है वो हमें याद हो जाना चाहिए। यानी एक्सप्लॉयट यानी एक्स के प्लॉट में हम लोगों ने क्या किया, उसका अनुचित लाभ उठा लिया। तो कहीं ना कहीं हम लोगों ने इस प्लॉट का क्या किया, हम लोगों ने उपयोग कर लिया। तो एक्सप्लॉयट माने एक्सप्लॉयट यानी एक्स के प्लॉट को हम लोगों ने क्या कर लिया, उपयोग कर लिया। तो इसमें हमारा ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, यानी यूटिलाइज। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट मीनिंग की ओर चलते हैं, जो कि दे रखी है डेट्रीमेंटल। तो डेट्रीमेंटल की बात करें तो इसका मीन्स होता है जो चीज़ हानिकारक होती है, हार्मफुल होती है, उसे हम लोग कह सकते हैं डेट्रीमेंटल। तो आप लोगों को ऑप्शन दिख ही गया होगा, जो कि हमारा डी नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो हार्मफुल मीन्स क्या होता है, जो चीज़ हानिकारक होती है उसे हम लोग कह सकते हैं डेट्रीमेंटल। तो बस दोस्तों आपको वीडियो को पॉज करना है और आप लोगों को राइट ऑप्शन पिक करना है, क्योंकि मैं आपको फाइव सेकंड इसलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि इससे वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। और लास्ट में आप लोगों को कमेंट भी करनी है कि आपके कितने क्वेश्चन राइट लिख लें, और आपको ट्रिक भी पसंद आ रही हो तो लाइक भी कर देना। तो देखिए डेट्रीमेंटल को अगर इसकी ट्रिक बना लेते हैं, देखिए D E T R I याद कर लेंगे धत तेरे की, डेट्री यानी धत तेरे की, तो हमारी ट्रिक क्या बन गई, डेट्री यानी धत तेरे की। और मेंटल क्या याद कर लेंगे, मेंटल यानी ये पागल होता है। अब भाई कोई भी मेंटल हो उससे कह देना चाहिए, मतलब अगर आपके पास आ रहा है तो धत तेरे की उसको धुतकार के भगा देना चाहिए, क्योंकि अगर कोई भी मेंटल है तो आपके लिए हानिकारक हो सकता है। तो भाई आपको कोई भी मेंटल मिले तो उसे क्या कर देना चाहिए, वहाँ से धत तेरी करके उसे वहाँ से भगा देना चाहिए, क्योंकि वो आपके लिए हानिकारक हो सकता है। तो डेट्रीमेंटल मीन्स क्या हो जाएगा, जो चीज़ हानिकारक होती है, हार्मफुल होती है, उसे हम लोग कह सकते हैं डेट्रीमेंटल। अगर इसके हम लोग एंटोनियम की बात करते हैं तो हमारा सी नंबर ऑप्शन राइट हो जाता है, यानी बेनिफिशियल, जो चीज़ लाभदायक हो उसे हम लोग कह सकते हैं बेनिफिशियल, और जो चीज़ हार्मफुल हो वो हमारे लिए क्या हो जाएगी, हानिकारक हो जाएगी। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं, जो कि दे रखा है शार्प। और आप लोगों को शार्प बहुत बार वर्ड मिल चुका होगा। तो शार्प का अगर बात करें तो इसका मीन्स हमारा पैना भी होता है, तीखा भी होता है, या फिर कह सकते हैं अगर हम लोग इसको एडवर्ब में रिलेट कर लें तो इसका मीन्स ठीक से भी हो जाता है, यानी जो चीज़ राइट होती है उसे हम लोग इससे रिलेट कर सकते हैं। अगर आप लोग ध्यान रखिए, अगर शार्प का मीन हम लोग किससे रिलेट कर लें, एडवर्ब से कर लें, तो इसका मीन्स क्या हो जाएगा, जो ठीक होता है उसे हम लोग कह सकते हैं शार्प।
अगर हम लोग इसका एडजेक्टिव में मीन निकालें तो इसका मीन्स तीव्र से होता है, तेज से होता है, या फिर कह सकते हैं जो चीज़ स्पष्ट होती है उसे हम लोग कह सकते हैं शार्प। तो आप लोग ध्यान रखिए, अगर हम लोग इसका मीन एडजेक्टिव में निकालते हैं तो इसका मीन तीव्र से, पैना से, या फिर कह सकते हैं तेज से हो सकता है। लेकिन अगर इसका मीन हम लोग एडवर्ब में निकालें तो इसका मीन ठीक से हो सकता है, या फिर कह सकते हैं जो चीज़ अचानक होती है उसे हम लोग कह सकते हैं शार्प। तो इसमें हमारा जो वर्ड का यूज़ किया गया है वो कहीं ना कहीं एडजेक्टिव के रूप में ना करके हम लोगों ने एडवर्ब के रूप में किया है, क्योंकि इसमें जो हमारा ऑप्शन मिल रहा है वो राइट में मिल रहा है एग्जैक्टली। एग्जैक्टली मीन्स आप लोग पता ही होगा जो चीज़ ठीक होती है। तो यहाँ पर हमारा जो शार्प वर्ड यूज़ किया गया है वो एज अ एडवर्ब यूज़ किया गया है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा हम लोग ने किसमें यूज़ किया है, एज अ एडवर्ब। तो हमारा इसमें सी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो चलिए moving on to the next word जो कि दे रखा है कंडेम। तो अगर बात करें कंडेम, कंडेम मीन्स होता है जो चीज़ क्या होती है, निंदा करने योग्य होती है, या फिर कह सकते हैं निंदा करना, किसी को अपराधी ठहराना, उसे हम लोग कह सकते हैं कंडेम। तो कंडेम मीन्स क्या कह सकते हैं, किसी को अपराधी ठहराना या फिर किसी की निंदा करना, उसे हम लोग कह सकते हैं कंडेम। तो अगर हम लोग इसमें राइट वर्ड की बात करें जो इसका Synonyms हो जाएगा वो हमारा ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, यानी सेंस्योर। तो सेंस्योर मीन्स भी क्या होता है, किसी को अपराधी ठहराना, उसे हम लोग कह सकते हैं सेंस्योर। तो आप लोग इस वर्ड की मीनिंग याद रखिएगा, यानी सेंस्योर मीन्स भी क्या होता है, किसी को अपराधी ठहराना, उसे हम लोग कह सकते हैं कंडेम। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं जो कि दे रखा है रिलेक्टेंट। तो अगर बात करें रिलेक्टेंट मीन्स होता है जो चीज़ कह सकते हैं अनिच्छुक होती है, असंतुष्ट होती है, उसे हम लोग कह सकते हैं रिलेक्टेंट। तो अगर इसके राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारा ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, यानी जो दे रखा है डिसइंक्लाइंड। डिसइंक्लाइंड मीन्स भी क्या होती है, जो चीज़ अनिच्छुक होती है, अनिस या फिर कह सकते हैं जो चीज़ असंतुष्ट होती है, अनविलिंग होती है, उसे हम लोग कह सकते हैं डिसइंक्लाइंड। तो इसमें हमारा ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो अगर हम लोग इसकी वर्ड की मीनिंग बना लेते हैं तो देखिए हम लोग आर ई याद कर लेंगे री से, यानी दोबारा से, री और लक। अब भाई जो आपका लक है कहीं ना कहीं बार बार आपको क्या कर रहा है, परेशान कर रहा है, तो कहीं ना कहीं जो आपका लक, लक जो है कहीं ना कहीं असंतुष्ट है, अनिच्छुक है। तो आप लोग इस वर्ड की मीनिंग आप लोग खुद बना सकते हैं या फिर आप लोग इस वर्ड की मीनिंग याद कर लीजिए। रिलेक्टेंट मीन्स यानी आपका जो रक लक कहीं ना कहीं आप उसको बार बार आजमा रहे हैं, लेकिन वो कैसा हो रहा है, आपको असंतुष्ट कर रहा है, तो कहीं ना कहीं जो आपका लक है वो कहीं ना कहीं बेकार है। तो रिलेक्टेंट मीन्स क्या हो जाएगा, अनिच्छुक या फिर जो चीज़ असंतुष्ट होती है उसे हम लोग कह सकते हैं रिलेक्टेंट। तो इसमें हमारा ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, डिसइंक्लाइंड। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं जो कि दे रखी है एंट्रीकेट। तो एंट्रीकेट मीन्स मैं यह वर्ड आप लोगों को पहले ही करा चुका हूँ। एंट्रीकेट मैंने ट्रिकी वोकैब में कराया था आप लोगों को, जिसका मीन्स होता है जो चीज़ जटिल होती है, बहुत मुश्किल होती है, उसे हम लोग कह सकते हैं एंट्रीकेट। तो मैंने आप लोगों को इस वर्ड की मीनिंग की ट्रिक बताई थी। देखिए एंट्री को याद किया था हम लोगों ने एंट्री से, कहीं पर जो आपको एंट्री मिलती है, कहीं पर आपको जहाँ पर प्रवेश मिलता है उसे हम लोग कह सकते हैं एंट्री। और सी ए टी को याद किया था कैट, यानी कैटरीना कैट। आप लोगों को वर्ड याद ही होगा, कैट यानी कैटरीना कैफ।
अब आप कैटरीना कैट के घर में गए तो कहीं ना कहीं आपको वहाँ पर जो एंट्री मिलेगी बहुत ही ज़्यादा कैसे मिलेगी, कठिनाई से मिलेगी, जटिलतापूर्वक मिलेगी और बहुत ज़्यादा मुश्किल से मिलेगी। यानी एंट्री कैट, कैट के घर में एंट्री कैसे मिली, बहुत ज़्यादा जटिलतापूर्वक मिली, बहुत ज़्यादा मुश्किल से मिली। तो देखिए आपको इसका मीनिंग भी याद हो गया होगा। एंट्री कैट मीन्स क्या हो जाएगा, जो चीज़ कॉम्प्लिकेटेड होती है, जटिल होती है, उसे हम लोग कह सकते हैं एंट्री कैट। तो हमारा इसमें ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो चलिए moving on to the next word जो कि दे रखा है पेन्योरी। पेन्योरी मीन्स होता है जो चीज़ कह सकते हैं हम लोग दरिद्रता होती है या फिर कह सकते हैं किसी चीज़ की जो अभाव होती है, कमी होती है, उसे हम लोग कह सकते हैं पेन्योरी। तो अगर हम लोग इसमें राइट ऑप्शन की बात करें तो वर्ड आप लोगों को मिल ही गया होगा जो कि हमारा सी नंबर पर दे रखा है पोवर्टी। पोवर्टी मीन्स भी क्या होती है, जो चीज़ दरिद्रता होती है या फिर कह सकते हैं किसी चीज़ की कमी, अभाव, उसे हम लोग कह सकते हैं पोवर्टी। तो हमारा जो सिक्सटी नंबर पर वर्ड दे रखा था पेन्योरी, पेन्योरी मीन्स क्या हो जाएगा, दरिद्रता, अभाव, कमी। तो आप लोग इस वर्ड की मीनिंग जो है आप लोग याद रखना। तो पेन्योरी मीन्स क्या हो जाएगा, पोवर्टी। तो इस प्रकार हमारी जो सिक्सटीन मीनिंग के जो प्रैक्टिस थी वो हमारी कंप्लीट भई। दोस्तों आपको लास्ट में कमेंट करना है कि आपके कितने वर्ड राइट लिख लें, और प्लीज़ दोस्तों मैं शेयर जरूर, जिससे आप लोगों को अधिक से अधिक वीडियो मिल सकें। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।